Hello friends, welcome back to our channel. आप सभी का आपके अपने चैनल Sociology with SANGEETA में स्वागत है। हम लोग Sociology के अंतर्गत 500 क्वेश्चन का सीरीज चला रहे हैं। उसमें आज हम लोग का क्लास 10 चल रहा है, जिसमें हम लोग 181 क्वेश्चन से लेकर 200 तक के क्वेश्चंस को विथ डिटेल्स एक्सप्लेनेशन में देखेंगे। तथा आप सभी से मेरे एक हम्बल रिक्वेस्ट है कि जो लोग सब्सक्राइब कर चुके हैं वो ठीक है, और जो नए व्यूअर्स हैं जो पहले मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और हमारे जो Sociology का जो, जो सीरीज़ चल रहा है 500 क्वेश्चंस का, उसमें आप बने रहें। और मैं मेरे द्वारा ये पूरी कोशिश की जाएगी कि आप लोग के आने वाले नेक्स्ट एग्जाम में उस 500 क्वेश्चंस का सीरीज़ अगर आप लोग कंप्लीट कर लेते हैं तो आप लोगों को एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा हेल्प होगा। और मैं आप लोगों को ये 100% गारंटी दे रही हूँ कि आपका 70 से लेकर 80 तक के क्वेश्चंस तो उसी 500 क्वेश्चन के सीरीज़ के अंतर्गत ही आएंगे। हमारा क्वेश्चन नंबर 181 पूछा जा रहा है कि सती को डैश में अवैध घोषित किया गया। सती प्रथा को कब अवैध घोषित किया गया? तो 1829 में। 1829 में इसे अवैध घोषित किया गया। किसके द्वारा? राजा राममोहन रॉय के द्वारा, जिन्होंने ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। राजा राममोहन रॉय के द्वारा इसे अवैध घोषित किया। इन्होंने ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। उन्होंने सती प्रथा के विरुद्ध समाज में क्या हुआ कि बहुत सभी को जागरूक करने का प्रयास किया, जिसके फलस्वरूप इस आंदोलन को बहुत ही बल प्रदान हुआ। और उस समय जो तत्कालीन जो अंग्रेजी सरकार थे वो सती प्रथा को रोकने के लिए कानून बनाने पे विवश हो गए। और लास्ट में वर्ष 1829 में सती प्रथा को अवैध घोषित किया गया। हमारा क्वेश्चन नंबर 182 पूछा जा रहा है कि भारतीय समाज के अध्ययन में सभ्यतागत दृष्टिकोण के साथ साथ कौन जुड़ा हुआ है? तो भारतीय समाज के अध्ययन में सभ्यतागत दृष्टिकोण से कौन जुड़े हुए हैं? एन के बोस। एन के बोस ने नगर और सभ्यता के विभिन्न आयामों पर, उसके विभिन्न पक्षों पर देखने के प्रयास किया और उसके फलस्वरूप उन्होंने सभ्यता को समाजशास्त्री उसका जो अर्थ है उस रूप में पूरा चर्चा करने का प्रयास किया। और मानव के द्वारा जो चारों ओर निर्मित जो वातावरण है उसमें उन्होंने दो बातों के बारे में बताया। पहले क्या कि अभौतिक चीजें, अभौतिक चीजें के अंतर्गत एन के बोस ने बताया कि प्रथाएं आ जाएंगी, परंपराएं आ जाएंगी, आर्थिक व सामाजिक व्यवस्थाएं आ जाएंगी, जिसे कि क्या कहा जाता है संस्कृति। और दूसरा कारण उन्हें पर्यावरण का भौतिक पक्ष बताया कि जैसे मकान हो गया, घड़ी हो गया, पेन पेंसिल हो गया, तो ये सभी सभ्यता का गत दृष्टिकोण के साथ जुड़ा हुआ है।
हमारा क्वेश्चन नंबर 183 पूछा जा रहा है कि भारत के संविधान में कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता के बारे में बताता है कि जैसे हम लोग हम सभी को पता है कि अनुच्छेद जो सत्रह है वो अस्पृश्यता के बारे में यानी कि छुआछूत के बारे में बताता है। तो इसी के अंतर्गत हम लोग कुछ दूसरे भी अनुच्छेद को देखने का प्रयास करेंगे। हमारा जो अनुच्छेद सत्रह सत्रह हो गया वो अस्पृश्यता का अंत के बारे में, छुआछूत के अंत के बारे में बताता है। अनुच्छेद 16 के माध्यम से हम लोग लोक नियोजन के विषय के बारे में अवगत होते हैं। अनुच्छेद 18 हमें उपाधियों के अंत के बारे में बताता है। अनुच्छेद 19 से हमें स्वतंत्रता का अधिकार प्राप्त होता है। अनुच्छेद 20 हमें अपराधों के लिए दोष सिद्ध होने के संबंध में संरक्षण प्रदान करता है। चलिए हम लोग हम 184 क्वेश्चन देखते हैं। हमारा 184 क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि वेबर के मत अनुसार जीवन अवसरों में अंतर किसके अनुसार या किसके आधार पर होता है? तो वेबर ने जीवन अवसरों में अंतर किसके आधार पर बताया है? वर्ग के आधार पर उन्होंने इसका अंतर बताया है। max Waber के अनुसार एक वर्ग व्यक्तियों का एक ऐसा समूह होता है जिसकी किसी समाज में समान परिस्थिति होती है, पद होते हैं, स्तर और साझा जीवन शैली पर वो आधारित होती है। और max Waber के मत अनुसार जीवन अवसरों में जो अंतर होता है वो किस पर आधारित होता है? वर्ग पर आधारित होता है। हमारा क्वेश्चन नंबर 185 पूछा जा रहा है कि किस समाजशास्त्री को पर्यावरण संरक्षण हेतु मैग्सेसे सम्मान से विभूषित किया गया था? तो किसे विभूषित किया गया था? राजेंद्र सिंह को। राजेंद्र सिंह जो थे वो एक प्रसिद्ध पर्यावरण कार्यकर्ता थे जिनका की जन्म हुआ था 6 अगस्त 1959 को इनका जन्म हुआ था। 6 अगस्त 1959 को राजेंद्र सिंह का जन्म हुआ था और वह उत्तर प्रदेश के बागपत जिले के डौला गांव में उन, उनका जन्म हुआ था। और जो 2011 में उन्होंने पर्यावरण संरक्षण हेतु सामुदायिक के नेतृत्व किया जिसके अंतर्गत उन्हें मैग्सेसे का पुरस्कार प्रदान किया गया था। हमारा क्वेश्चन नंबर 186 पूछा जा रहा है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति की महिलाओं को पंचायती राज व्यवस्था में एक तिहाई प्रतिशत आरक्षण आरक्षण देने का प्रावधान है। तो वो हमारा जो अनुच्छेद 243 है इसमें हम लोगों को अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति की महिलाओं को पंचायती राज में एक तिहाई प्रतिशत आरक्षण देने का प्रावधान किया गया है। हमारा क्वेश्चन नंबर 187 पूछा जा रहा है कि पंचायती राज व्यवस्था को सर्वप्रथम कहाँ लागू किया गया था? तो पंचायती राज व्यवस्था को सर्वप्रथम लागू किया गया था राजस्थान में। और पंचायती राज व्यवस्था का जो नवीन स्वरूप था, जिसे कि राष्ट्रीय विकास समिति द्वारा मान्यता प्राप्त हुई थी, इसके में सर्वप्रथम दो अक्टूबर 1959 को, 2 अक्टूबर 1959 को सर्वप्रथम राजस्थान सरकार के द्वारा द्वारा इसे अपने प्रदेश में लागू किया गया। इसके पश्चात, इसके बाद में उत्तर प्रदेश में, गुजरात में, महाराष्ट्र में, पंजाब में, आंध्र प्रदेश में भी इस व्यवस्था को लागू किया गया। हमारा क्वेश्चन नंबर 188 पूछा जा रहा है कि शेड्यूल्ड कास्ट शब्द का प्रयोग सब सर्वप्रथम किसमें प्रकाश में आया था? तो ये 1935 में प्रकाश में आया था। शेड्यूल्ड कास्ट माने नीची जाति के बारे में, हरिजन जाति के बारे में, या अछूत जाति या दलित वर्ग, इस प्रकार के अनेक प्रकार के हम लोग को नाम समाज में सुनने को मिलते हैं। तो ये सर्वप्रथम 1935 में हुआ था। और इस सूची में जो सभी जातियाँ, जो लोग अछूत जातियाँ, दलित वर्ग की जातियाँ, बाहरी जातियाँ, हरिजन जातियाँ, ये सबको शामिल किया गया। और उन्हें उन्हें क्या नाम दिया गया? अनुसूचित जाति का नाम दिया गया। उन्हें क्या किया गया? अनुसूचित शेड्यूल्ड कास्ट, अनुसूचित जाति का नाम दिया गया, अनुसूचित जाति का नाम दिया गया। और अनुच्छेद जो हमारा 341 है, इसके तहत राष्ट्रपति को यह अधिकार दिया गया कि वो राज्य विशेष के प्रमुख से परामर्श करके एक आदेश जारी कर सकते हैं कि किन समूहों को राज्य के विशेष संदर्भ में अनुसूचित जाति माना जाएगा। ये अनुच्छेद किसमें बोला गया? अनुच्छेद 341 में ये बोला गया कि राष्ट्रपति ये देखेंगे कि एक राज्य में कौन सी जो जाति है वो अनुसूचित जाति के अंतर्गत आ सकती है। हमारा क्वेश्चन नंबर 181 89 पूछा जा रहा है कि भारत में ग्रामीण विकास कार्यक्रमों को बढ़ाने हेतु स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना, जिसे कि एस जी एस वाई बोला जाता है, इसे कब लागू किया गया? तो इसे कब लागू किया गया? 2000 में लागू किया गया। हमारा क्वेश्चन नंबर 190 पूछा जा रहा है कि इंडिया थ्रू हिंदू कैटेगरीज पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं मैकिम मेरियट और इन्होंने 1990 में इस पुस्तक की रचना की थी। हमारा क्वेश्चन नंबर 191 पूछा जा रहा है कि the information age economy society and culture के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक है मैनुअल कास्टेल्स। हमारा क्वेश्चन नंबर 192 पूछा जा रहा है कि भारत में ग्रामीण विकास के लिए मनरेगा किस समय से लागू किया गया? तो भारत में ग्रामीण विकास के लिए मनरेगा, जिसे कि महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम बोला जाता है, जिसका शॉर्ट फॉर्म मनरेगा है, यह भारत में लागू एक रोजगार गारंटी योजना के तहत इसे दो फरवरी 2006 से इसे लागू किया गया और इसके पहले इसे 2 अक्टूबर 2005 को अधिनियमित किया गया था, एक नियम बनाया गया था। बाद में इसे 2 फरवरी 2006 से पूरे सभी जगह पर लागू किया गया और ये अभी तक 593 जिलों तक इसमें इसके अंतर्गत काम किया जाता है। हमारा क्वेश्चन नंबर 193 पूछा जा रहा है कि किसने भारत की अनुसूचित जनजातियों को पिछड़े हुए हिंदुओं के रूप में संबोधित किया है? तो इसे जीएस घुरिये के द्वारा संबोधित किया गया है। जीएस घुरिये, जिनका कि पूरा नाम है गोविंद सदाशिव घुरिये, जिन्हें भारत के Samajshastra के पिता की उपाधि भी प्रदान की गई है। घुरिये ने भारत की अनुसूचित जनजातियों को पिछड़े हुए हिंदुओं के रूप में संबोधित किया था और घुरिये के का ही विचारधारा ये स्पष्ट कहता है कि आदिवासी समुदाय को सुरक्षा प्रदान के लिए कोई विशेष आवश्यकता नहीं है, बल्कि उन्हें पिछड़ी जातियों से मिला देना चाहिए। हमारा क्वेश्चन नंबर 194 बोला जा रहा है कि भारत में नारी विकास एवं कल्याण हेतु राष्ट्रीय नीति कब बनाई गई? तो भारत में नारी विकास के लिए कल्याण कार्यक्रम कब बनाया गया? 1976 में। हमारा क्वेश्चन नंबर 195 पूछा जा रहा है कि संविधान के किस अनुच्छेद में किसी जनजाति को अनुसूचित जनजातियों के रूप में मान्यता प्रदान करने का प्रावधान है? तो अनु किसी जनजाति को अनुसूचित जाति के रूप में मान्यता प्रदान करने का जो प्रावधान है वो अनुच्छेद 342 में दिया गया है कि किस, किसी जो कोई भी जनजाति है वो अनुसूचित जाति के रूप में भी मान्यता उसे कुछ नियम, कुछ नियमों का, कुछ शर्तों का पालन करके वो प्रदान कर सकता है। देख रहे हैं Samajshastra का क्वेश्चन है, लेकिन इसके अंतर्गत संविधान के अनुच्छेदों के बारे में भी आपसे पूछेगा। तो इसलिए मैं, जैसा कि मैं प्रीवियस जो वीडियो है उस समय भी बता चुकी हूँ कि Samajshastra एक ऐसा विषय है जो कि हर विषयों को का समावेश है। इसलिए ऐसा नहीं है कि हमें सिर्फ Sociology को ही पढ़ना पड़ेगा, दूसरा सब्जेक्ट पे हम ध्यान ना दें। हमें Sociology के साथ साथ जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हो जाते हैं, जैसे संविधान हुए, उसकी रचनाएं हो गई, उसके बाद उसका स्रोत, उसकी अनुसूची, उसके अनुच्छेद, ये सब को भी जानना पड़ेगा, जिससे कि हम लोग आगे अपने आने वाले जो वीडियो है उसमें भी देखेंगे। हमारा क्वेश्चन नंबर 196 पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस वर्ष महिला के विरुद्ध हिंसा अधिनियम पारित हुआ था? तो ये वर्ष 2005 में पारित किया गया था, जिसमें कि व्यापक रूप से जो घरेलू हिंसा थी उसको निपटने के लिए घरेलू हिंसा संरक्षण अधिनियम 2005 में ये लागू किया गया। और इस अधिनियम के संरक्षण अधिकारी घरेलू हिंसा से जो पीड़ित व्यक्ति होते हैं उनके हिस्सा से संरक्षण के लिए आश्रय स्थल बनाते हैं, स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान करते हैं, कानूनी सहायता प्रदान करने में उन लोगों के, उन महिलाओं के, उन वर्ग के लोगों का मदद करते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर 197 पूछा जा रहा है कि निर्धनता की संस्कृति एक विशेष संस्कृति है, जो निर्धनता की संस्कृति एक विशेष संस्कृति है जो कि पीढ़ी दर पीढ़ी निर्धनता को क्या करती है कि हस्तांतरित करती रहती है। तो गरीबी की जो संस्कृति, जिसको कि ऑस्कर लेविस के द्वारा, ऑस्कर लेविस के द्वारा वर्ष 1966 में एक अवधारणा बनाई गई, जिसकी रचना में उन्होंने मैक्सिको के प्यूर्टो रिको तथा न्यूयॉर्क सिटी के गरीब समुदायों का अध्ययन किया और इसमें उन्होंने बताया कि सभी स्थानों के गरीबों के व्यक्तित्व में एक प्रकार की समानता होती है कि वे वंचित सामाजिक दशाओं में रहते हैं और जो अशिक्षा एवं अन्य अभावों के कारण पीढ़ी दर पीढ़ी उन लोगों में उनकी जो निर्धनता है वह हस्तांतरित होती रहती है। हमारा क्वेश्चन नंबर 198 पूछा जा रहा है कि किस देश में Samajshastra यानी Sociology शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग हुआ था? तो सर्वप्रथम फ्रांस में Sociology शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग हुआ था और जिसमें कि प्रत्यक्षवाद और जो प्रत्यक्षवादी दर्शन के जो जन्मदाता थे, जिन्हें कि हम जानते हैं अगस्त कॉम्ट, जिन्हों ये Samajshastra का पिता कहा जाता है, वे फ्रांस के निवासी थे और कॉम्ट ने ही Sociology शब्द की रचना की थी। यद्यपि वह पहले ऐसे व्यक्ति नहीं थे जिन्होंने समाज के बारे में समाजशास्त्रीय ढंग से विचार विमर्श किया था। इसके पूर्व कौन किए थे? सेंट साइमन। और इसी ढंग से समाज के बारे में सोच विचार कर रहे थे, जिसके विचारों को क्या हुआ कि फिर एक निश्चित रूप देने के लिए अगस्त कॉम्ट में Sociology शब्द का सर्वोत्तम प्रयोग किया था। और Sociology यानी Samajshastra शब्द के पहले भी उन्होंने सामाजिक भौतिकी शब्द का प्रयोग किया था। तो लेकिन सामाजिक भौतिकी, जैसे भौतिकी नाम से ही पता चलता है कि वो विज्ञान का एक रूप हो जाता है जिसमें कि कभी कोई परिवर्तन नहीं होगा। जो फॉर्मूला है, जो नियम है साइंस में तो चेंज होते नहीं है, लेकिन समाज भौतिकी यानी Samajshastra जो है उसमें नित नए संस्थाएं जुड़ रही हैं, नित नई इसमें प्रक्रियाएं हो रही हैं, तो वो देखे कि ये नाम सटीक नहीं बैठ रहा है, इसलिए फिर सामाजिक भौतिकी को वो नाम बदल कर Samajshastra नाम रखा गया। हमारा क्वेश्चन नंबर 199 पूछा जा रहा है कि समाज सामाजिक संबंधों का जाल है, यह कथन किसका है? ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये क्वेश्चन 11 12 नेट के एग्जाम में बहुत बार आ चुका है। तो समाज सामाजिक संबंधों का जाल है, ये मैकाइवर तथा पेज की जो पुस्तक थी सोसाइटी, उनकी पुस्तक मैकाइवर तथा पेज की पुस्तक का नाम क्या था? सोसाइटी। इसमें उन्होंने उनका जो तृतीय संस्करण था उसमें उनके सह जो सहायक कर्मी थे, जो चार्ल्स पेज, इन्होंने सामाजिक रीतियां एवं कार्यप्रणाली, उसके पारस्परिक सहयोग और तथा समूहों का विभाजन, मानव व्यवहार का नियंत्रण एवं स्वतंत्रताओं की व्यवस्थाओं के ऊपर में पूरा वर्णन किया। फिर उन्होंने देखा कि समाज जो है सामाजिक संबंधों का जाल है। हमारा क्वेश्चन नंबर 200 देख रहे हैं कि Samajshastra परिप्रेक्ष्य का केंद्र बिंदु क्या है। तो Samajshastra परिप्रेक्ष्य का केंद्र बिंदु है व्यक्तियों के मध्य संबंधों का प्रतिमान। तो आशा करती हूँ कि आप लोगों को ये मेरी ये वीडियो पसंद, बहुत ही पसंद आई होगी और तथा आप लोगों के आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहे होंगे। तो मेरे चैनल के साथ बने रहिए और आगे बहुत ही इम्पोर्टेंट हम लोग Sociology के बहुत सारे टॉपिक्स को कवर करते रहेंगे। मेरे चैनल्स के साथ बने रहने के लिए आप लोगों का धन्यवाद। Thank you.